इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तेमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से ज़रूर सलाह लें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी। Certican 0.5 Tablet का इस्तेमाल ट्रांसप्लांट वाले रोगियों में अंग अस्वीकृति से बचाव के लिए किया जाता है। यह शरीर की इम्यून सिस्टम की प्रतिक्रिया को नियंत्रित करता है, जिससे शरीर नए अंग को स्वीकार कर सके। इसका इस्तेमाल स्तनों, अग्न्याशय, फेफड़ों और किडनी के कैंसरों के इलाज के लिए अन्य दवाओं के साथ भी किया जाता है। Certican 0.5 Tablet को प्रिस्क्रिप्शन में बताई गई खुराक तथा अवधि में ही लिया जाना चाहिए। इसे खाने के साथ या बिना खाए लिया जा सकता है, लेकिन हर दिन इसे लगभग एक ही समय पर लेना सुनिश्चित करें। इस दवा की ओवरडोज से आपके शरीर पर गंभीर साइड इफ़ेक्ट हो सकते हैं। इस दवा के सामान्य साइड इफ़ेक्ट कमजोरी, साइनस के कारण सूजन, संक्रमण, बुखार, खांसी आदि हैं। अगर आप किसी भी साइड इफ़ेक्ट से परेशान हैं या वो ठीक नहीं हो रहे हैं तो तुरंत अपने डॉक्टर से परामर्श करें। किसी भी तरह की एलर्जी यानी कि रैशेज, खुजली, सूजन, सांस लेने में तकलीफ के मामले में डॉक्टर को तुरंत सूचित करें। इस दवा को लेने के बाद यदि आपको बार बार प्यास लगती है, बार बार पेशाब जाना पड़ता है, सांस फूलती है, खांसी या बुखार होते हैं या आपको किसी प्रकार का टीकाकरण करवाना है तो हमेशा चिकित्सकीय सलाह लें। इस दवा को लेने से पहले अगर आप बीमारी के लिए कोई दवाएं ले रहे हैं तो आपको अपने डॉक्टर से बात करनी चाहिए। गर्भवती और स्तनपान कराने वाली महिलाओं को यह इलाज शुरू करने से पहले डॉक्टर को सूचित करना चाहिए। इलाज के दौरान आपके डॉक्टर आपको शरीर में दवा के प्रभाव जानने के लिए कुछ लेबोरेटरी टेस्ट की सलाह दे सकते हैं। इससे पुरुषों तथा महिलाओं में फर्टिलिटी या उर्वरता प्रभावित हो सकती है, इसलिए यदि आप बच्चा पैदा करने की योजना बना रहे हैं तो अपने डॉक्टर से परामर्श करें। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें और ऑल नोटिफिकेशन को क्लिक करें। धन्यवाद।